इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. टेलकनॉल एम 40 mg, 5 mg टेबलेट में दो दवाएं हैं. ये दोनों ही उच्च रक्चाप को नियंतरित करने में मदद करती हैं. ये रक्च वहिकाओं को आराम देकर रक्चाप को कम करता है और आपके दिल के लिए आपके शरीर के चारों और रक्च पंप करना आसान बनाता है. इससे आपको दिल का दोरा या स्ट्रोक होने का खत्रा कम हो जाएगा. टेलकनॉल एम 40 मिली ग्राम, 5 मिली ग्राम टेबलेट को खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है. हालाकि बहतर होगा कि इसे नियमित रूप से प्रती एक दिन एक निश्चित समय पर लें, जैसा कि आपके डॉक्टर ने बताया है. खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रती कैसे प्रतिक्रिया करते हैं. यह दवा लेते रहना महत्वपूर्ण है, भले ही आप अच्छा महसूस करें. आपके रक्चाप को कम करके, यह आपके दिल के दौरे या स्ट्रोक के जोखिम को कम कर रहा ह इसलिए इसे तब तक लेना बंद न करें जब तक कि आपका डॉक्टर आपको ऐसा करने के लिए न कहें. आप अपनी जीवन शेली में कुछ बदलाव करके इस दवा को बहतर धंक से काम करने में मदद कर सकते हैं, जैसे कि सक्रिय रहना, धूम्रपान बंद करना और कम नमक और कम वसा वाला आहार खाना. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में आपकी टखनो या पैरों में सूजन यानि की एडिमा, सिर्दद, नींद आना, चक्कर आना, ठकान और पेट खराब होना शामिल है. चूंकि इस से तंद्रा और चकर आ सकते हैं. इसलिए जब त इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किड्नी या लीव की कोई समस्या है या गंभीर निर्जली करण है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. इस दवा का उप अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद